Young professional scheme यानी कि यूके का दो साल का work visa, youth mobility scheme, ये डायरेक्ट जॉब वीज़ा है यूके के लिए। जितने भी लोग जॉब के लिए अब्रॉड में ट्राई करते हैं उन्हें ये अप्लाई करना ही चाहिए, क्योंकि ये लॉटरी बेस्ड है। ये किसी का भी प्रोफाइल देखकर उन्हें वीज़ा नहीं दिया जाएगा, ये सीधा लॉटरी बेस्ड है। जितने लोग successfully with all the eligibility criteria apply करेंगे, किसी का भी नाम निकल सकता है। तो जितने भी लोग अब्रॉड के लिए ट्राई कर रहे हैं उन्हें इसमें अप्लाई करना ही चाहिए। दो कंडीशंस है, एक आपका अठारह से तीस के बीच में एज चाहिए, दूसरा आपका बैचलर्स डिग्री कंप्लीट चाहिए। जब भी आप लोग इसमें अप्लाई करते हो तो इसमें बेसिकली सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आप लोगों को बहुत सारा फंड दिखाने की ज़रूरत नहीं है। ढाई से तीन लाख रुपया फंड्स आपको शो करना होता है अगर आपका नाम निकलता है तो। बट अगर आप लोगों को अप्लाई करना है तो आपका एंट्री जो है वो फ्री रहेगा। अगर नाम निकलता है तो उसके बाद में आपका पैसा देना है। लगभग एक हफ्ते का टाइम होता है जब ये लोग आपको ईमेल भेजते हैं कि आपका नाम सक्सेसफुली निकला है या अनसक्सेसफुल रह जाओगे। जब भी इसमें लोग अप्लाई करते हैं तो कई सारे लोगों का पिछली बार फंड्स का इश्यू हुआ था। सो मेक श्योर ढाई से तीन लाख रुपए आपको जो शो करना है ट्वेंटी एट डेज़ के लिए, वो आप लोगों के पास रेडी है। फंड्स की वजह से पूरा दो साल का प्लान कैंसिल मत कर देना। इसके अलावा कई सारे लोगों का क्वेश्चन आया था कि इसमें Jobs कौन से अलाउड है। तो basically skilled jobs, unskilled job दोनों अलाउड है। आप लोग स्टोर में काम करो, आप लोग जोमेटो स्विगी पे काम करो। जोमेटो तो स्विगी नहीं है, बट ऊबर ईट्स है, डिलीवरी है, जस्ट ईट है, यहाँ पर अलग है। तो यहाँ पर भी आप लोग काम कर सकते हो डिलीवरी का, आप लोग वेयर हाउस में काम कर सकते हो। कोई भी तरह का जॉब अलाउड है अनस्किल्ड और स्किल्ड जॉब। आप लोग अगर प्रोफेशनल हो, आप लोग इंजीनियर हो, डॉक्टर हो, फार्मासिस्ट हो, आप लोगों को प्रोफेशनल जॉब मिलना यहाँ पर मुश्किल है, बट वो आपको करना अलाउड है। तो आप लोग उसमें भी अप्लाई कर सकते हो। ऑलरेडी मेरे एक सब्सक्राइबर का पिछली बार नाम निकला था जनवरी बैलेट में, तो मैंने उसका ऑलरेडी पूरा Q and A video detail में अपलोड किया है, जाकर चेकआउट कर लेना। कई सारे लोगों को वीडियो पसंद आया, आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा। इसके अलावा Young professional स्कीम की बात करें तो ये फ्री टू एंटर होता है, तो आप लोगों को लॉटरी बेस्ड वीज़ा में हमेशा रिस्क लेना चाहिए क्योंकि किसी का भी नाम निकल सकता है। कई सारे लोगों ने यूके में बीस, तीस, चालीस लाख रुपए देकर एंट्री ली है। इसमें आप लोग को ढाई से तीन लाख रुपए पर एंट्री मिलेगी। कोई इवैल्यूएशन नहीं है, दो तीन क्राइटेरिया से जाकर फुलफिल कर लेना। अगर फुलफिल होता है आप लोगों का इसमें डेफिनेटली नाम आ सकता है। और एक बात याद रखना, ये सिर्फ तीन हज़ार इंडियंस को मिलता है हर साल। तो जनवरी में जिसको ये वीज़ा नहीं मिलता है, जिनको सक्सेसफुल का मेल आने के बाद जो लोग अप्लाई नहीं करते, उनका जून और जुलाई में फिर से बचे हुए वीज़ा का बैलेट ओपन होता है। फॉर एग्जाम्पल तीन हज़ार लोगों में से सिर्फ ढाई हज़ार लोगों ने सक्सेसफुली क्लेम किया वीज़ा, तो अगले पाँच सौ का जुलाई में ओपन होगा। अब ये पाँच सौ फिर से लॉटरी बेस्ड रहेंगे, कोई भी अप्लाई कर सकता है। आपका अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरा होता है आप लोग अप्लाई करो।
इसके बाद में Jobs यहाँ पर जब भी आती है तो आप लोगों का जो भी इनकम एक्सपेंसेस है सब कुछ है वो कवर हो जाएगा अगर आप लोग फुल टाइम करते हो तो। Up to forty eight hours full time allowed है, कई जगह पर up to sixty hours full time job allowed है। तो आप लोगों को पैसे की प्रॉब्लम नहीं आने वाली एक बार आप जो भी यहाँ पर जॉब ले लेते हो उसके बाद। और जितने भी लोग बैचलर्स पास आउट हो चुके हैं, ये आप लोगों को फ्री टू एंटर है तो अप्लाई करना ही चाहिए। इस बैलेट की डेट है 20 फरवरी से 22 फरवरी इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से दोपहर के ढाई बजे ये ओपन होगा। कंप्लीटली 48 आवर्स के लिए बैलेट ओपन रहेगा, किसी भी वक्त अप्लाई कर सकते हो। एक बात याद रखना, सर्वर लास्ट टाइम डाउन हो गया था तो आप लोगों को ध्यान से अप्लाई करना है। हो सकता है कि आप लोगों का एप्लीकेशन पूरा ना हो, सर्वर डाउन हो जाए, तो ये गलती मत कर देना। कई सारे लोगों ने ये भी गलतियाँ की थी लास्ट टाइम, फंड्स की भी प्रॉब्लम हुई थी, तो ये सब मिस्टेक्स जो है वो अवॉइड करना। इसके अलावा किसी का भी अगर नाम निकला है, किसी को भी अगर लास्ट टाइम अप्लाई करने का एक्सपीरियंस है, उनसे हेल्प ले सकते हो। मेरा क्यू एंड ए सेशन देख सकते हो, उसमें कई सारे डाउट्स मैंने क्लियर किए थे। और यहाँ पर आने के बाद में पैसे पर ध्यान देना और उसके बाद में अपने करियर, प्रोफेशनल करियर पर भी ध्यान उतना ही देना। See you in the next video. I hope आप लोग को वीडियो पसंद आएगा। See you in the next video. Bye bye.